नमस्कार, पॉलिटॉक्स न्यूज में आपका स्वागत है। आप सुन रहे हैं News at Night गोवा में बागी कॉंग्रेसियों को मंत्री पत का तोहफा, GFP को किया आउट। गोवा के मुखे मंत्री प्रमोज सावंत ने आज कैबिनिट का विस्तार करते हुए चार नए विधायकों को मंत्री मंदल में शामिल किया। इन चार में से तीन वे विधायक हैं जो हल ही में कॉंग्रेस का साथ छोड़ कर बीजेपी में शामिल हुए हैं। जैनिफर मोंसेरार्थ, फिलिप नैरी रोडरिक्स और चंदरकांत कावलेकर को मंत्री बनाय गया है। जबकि गोवा फॉरवर्ट पार्टी के कोटे से मंत्री रहे तीन नेताओं को पद से हटा दिया है। मौजुदा समय में 40 सदस्यों की गोवा विधान सभा में 27 बीजेपी विधायक मौजूद हैं। मौब लिंचिंग पर मायवती का बड़ा बयान, सख्त कानून बनाने की मां। बस्पा सुप्रीमों मायवती ने मौब लिंचिंग को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा है। उनका कहना है कि बीजेपी सरकार की नीती की वज़े से सर्व समाज के लोग इसका शिकार हो रहे हैं। दरसल उन्होंने अपना ये स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। इस पोस्ट में उन्होंने सर्व समाज के लोग ही नहीं, बलकि पुलिस को भी मौब लिंचिंग का शिकार बताया है। मायवती ने मौब लिंचिंग पर जल्द ही कोई देश्व्यापी कानून बराने की मांग रखी है। करनाटक संकट जारी नाराज विधायकों को मनाने में जोटी कॉंग्रेस। करनाटक में जारी राज़ितिक अस्थिर्ता के बीच वरिष्ट कॉंग्रेसी नेताओं ने विधान सभास्ते इस्तीफा देने वाले असंतुष्ट विधायकों को मनाने के लिए परदे के पीछे से बाचीत शिरू कर दी है। इसे पहले मुख्यमंत्री HD कुमारस्वामी ने विधान सभा में सभी को हैरान करते हुए ये घोशना की के वो विश्वास मत कराएंगे। इसके तुरंत बाद असंतुष्ट विधायकों को मनाने की कोशिशे तेज कर दी गई। करनाटक संकट में एक और तूफान तब आ गया जब पांच अन्य विधायकों ने सुप्रीम कोट में इस्तीफा सुईकार किये जाने की अर्जी दाखिल कर दी। इससे पहले दस विधायक पहले ही विधांसभा स्पीकर रमेश कुमार के इस्तीफा सुईकार न करने की शिकायत पर सुप्रीम कोट का दरवाजा पीट चुके हैं। इस मामले पर 16 जुलाई को सुनवाई होनी है। ICC Cricket Wish Kristen Cup का फाइनल कल नुजीलाई इंगलाई में होगी खिताबी भिड़नत। ICC Cricket Wish Kristen Cup का फाइनल मैच कल नुजीलाई और मेशबान इंगलाई के बीच खेला जाएगा। दोनों टीमों ने एक बार भी विश्वकं का खिताब नहीं जीता है। निउजिलैंड पिछले विश्व कप में फाइनल में आस्ट्रेलिया से हार गया था वहीं इंगलैंड पांच बार फाइनल हार चुका है दोनों ही टीमों में से जो भी जीतेगा इतिहास रचना पक्का है पहले सेमिफाइनल में निउजिलैंड ने भारत को और दूसरे सेमिफाइनल में इंगलैंड ने आस्ट्रेलिया को मात दी थी पॉलिटोक्स निउज में फिलहाल के लिए इतना ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जोड़े रहिए पॉलिटोक्स निउज के साथ